कि आयोध्या से आ रही है, आयोध्या में आज से कमर्शियल उडानों की होगी शुरूआत सबसे पहली फ्लाइट दिल्ली से होगी रवाना, सुबह 11 बचकर 55 मिनट पर ये फ्लाइट उडान भरेगी दस जनवरी से बाजबता परवाजा का शुरू हो जाएगा तो इस वक्त की बड़ी और रहम खबर आपको बता रहे हैं आयोध्या से तो आज से फ्लाइट से उडान भरने वाली है आयोध्या में आज से कमर्शल उडानों की होगी शुरूात और सबसे पहली फ्लाइट दिल्ली से होगी रवाना सुबह 11 बचकर 55 मिनट पर ये फ्लाइट उडान भरेगी दस जनवरी से बाजबता परवाजा का सलसला शुरू होगा तो यहां के लोगों के लिए एक बड़े खुशकबरी आयोध्यावासियों के लिए एक एहम खबर है ये क्योंकि अब उनके घर के पास से भी कमर्शल फ्लाइट उडान भरने जा रही है उडानों की शुरुआत सबसे पहले जो फ्लाइट होगी वो दिल्ली से रवाना होगी और सुबह 11 बचकर 55 मिनट का वक्त तै किया गया है इसके लिए और खासी तैयारियां भी इसके लिए की गई है दस जनवरी से बाजबता परवाज़ा का सलसला भी शुरू हो जाएगा लेकिन इस वक्त की ये बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है कि कमर्शल उडानों की शुरुआत से हो रही है अयोध्या में ये शुरुआत की जाएगी और इसको लेकर खास इंतिजाम किये गए है बंदोबस्त किये गए है जो हाइटेक तरीके से इंतिजाम है वो यहाँ पर किये गए है ताकि किसी तरह की कोई परिशानी इस दौरान पेश ना आए जब उडान यहाँ से भरी जाए तो कमर्शल उडानों की शुरुआत आज से की जा रही है फ्लाइट दिल्ली से रवाना होगी ग्यारा बच कर 55 मिनट का वक्त तै किया गया है इस फ्लाइट के उडान भरने के लिए और इसके अलावा आपको बता दें की दस जनवरी से बाज़ापता परवाजा का सिलसला भी शुरू हो जाएगा तो आयोध्या को और ज़्यादा डेवलफ करने के लिए उसके विकास के लिए लगतार रहम कदम उठाए जा रहे हैं सरकार की तरफ से और इसी दिशा में ये एक और पहल इसे माना जा सकता है जिस तरीके से आज कमर्शल उडानों की शुरुआत यहां से की जानी है उडानों की शुरुआत सबसे पहली फ्लाइट दिल्ली से होगी ये रवाना और सुभे 11 बचकर 55 मिनट पर ये फ्लाइट उडान भरेगी दस जनवरी से बाज़ापता परवाजा का सलसला भी शुरू हो जाएगा इसको लेकर खास इंतिजाम किये गए हैं तगड़े हिफाज़ती बंदोबस्त यहां पर किये गए हैं ताकि जब इसकी शुरुआत हो तो किसी तरह की कोई परशानी का सामना लोगों को ना करना पड़े तो बड़ी औरहम खायवर और आयोध्याबासियों के लिए एक बड़ी खुशकबरी क्योंकि अब उनके शेहर से भी फ्लाइट्स उडान भरेंगी क्योंकि काफी दिक्कते लोगों को पेश आती थी वहां से फ्लाइट्स नहीं चला करती थी तो आने जाने में परशानियो का सामना करना परता था और ट्रेंस और वसों से काफी वक्त लग जाये करता था लेकिन अब जिस तरीके से कमर्शिल उडानों की शुरुआत हो रही है आज से उसे देखते हुए वहां के लोगों में भी खासी खुशी बनी हुई है खासा जोश देखने को मिल रहा है और आ का सलसला शुरू हो जाएगा तो अगर आपको कही जाना है आप आयोध्या में रहते हैं तो आपके लिए आने जाने में असानी हो जाएगी क्योंकि अब यहां से भी कमर्शिल फ्लाइट्स उडान भरना आज से शुरू कर देंगी